ये जो क्वेश्चन है इसमें क्या दिया है कि पी क्यू आर एक राइट ट्रायंगल है, तो यहाँ पे 90 डिग्री होगा, क्यू एस परपेंडिकुलर है पी आर के, पी क्यू का वैल्यू कितना है सिक्स सेंटीमीटर और पी एस का वैल्यू है फोर सेंटीमीटर। हमें क्या निकालना है, क्यू एस निकालना है, आर एस निकालना है, क्यू। आसान सी बातें हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। आइए देखिए, हमें चूंकि पता है, अगर आप रेगुलर हैं तो पता होगा कि हमने इसका रिजल्ट बताया हुआ है कि जब भी एक ट्रायंगल हो, राइट ट्रायंगल, और उसमें आप राइट एंगल वाले से परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हो तो पी क्यू का जो स्क्वायर है ना, पी क्यू का स्क्वायर वो किसके बराबर होगा, पी से स्टार्ट होने वाला और दो लेंथ है, एक है पी एस और दूसरा है पी आर, इसके प्रोडक्ट होगा। ऐसे ही क्यू आर का स्क्वायर किसके बराबर होगा, आर से शुरू होना ऑल दो लेंथ है, एक है आर एस और एक है R P. R S into R P को आप पी आर भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और जो एक महत्वपूर्ण रिजल्ट है वो क्या है, ये जो राइट ट्रायंगल है ना, इसका एरिया कितना होगा, बोलेंगे कि one by two into P Q into Q R होगा, और इसी एरिया को हम वन बटा टू इंटू, ये जो हाइपोटेन्यूस है या फिर कर्ण है, इसको भी आप बेस मान सकते हैं ना, तो पी आर को जब बेस मानेंगे तो हाइट क्या हो जाएगा, क्यू एस, गया गया, तो ये आपको मिलेगा P Q into Q R equal to P R into Q S. बेहद ही आसान रिजल्ट है, ये सब आप याद रखें। ठीक, आइए क्वेश्चन देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या निकाल लेते हैं, पी आर निकाल लेते हैं। चूंकि हमें पता है कि पी क्यू स्क्वायर का जो वैल्यू है ये हो जाएगा P S into R P. P Q square मतलब चर्चो छाछक छत्तीस इक्वल टू चार into R P, hence R P का वैल्यू कितना हो गया नौ सेंटीमीटर। जैसे ही आर पी का वैल्यू नौ सेंटीमीटर, हमें आर पी चाहिए। अच्छा क्वेश्चन में तो आर पी चाहिए ही नहीं, हमें चाहिए क्यू एस आर एस, कोई दिक्कत नहीं। हेंस आर एस का वैल्यू कितना हो जाएगा, आर पी में से पी एस को माइनस कर लेंगे ना, तो आ जाएगा पाँच सेंटीमीटर। अभी हमें पता चल गया ये हो गया पाँच सेंटीमीटर। फिर आप क्या कर लेंगे, क्यू आर निकाल लेंगे। आप क्यू आर निकालने के लिए पाइथागोरस थ्योरम का भी यूज कर सकते हैं, जो मर्जी आपकी। तो क्यू आर स्क्वायर का जो वैल्यू है या R S into R P होगा। आर एस कितना है पाँच और आर पी कितना है नौ, हेंस क्यू आर का वैल्यू कितना हो गया थ्री रूट फाइव सेंटीमीटर। और किसका वैल्यू निकालना है, आर एस हो गया, फिर Q R and Q S चाहिए ना, Q S and Q R, Q R भी हो गया, आर एस भी हो गया। अभी लास्ट वाला क्या चाहिए, क्यू एस चाहिए। तो देखा आपने कि क्यू आर, माफ कीजिएगा, हाँ Q R into Q P का जो वैल्यू है वह Q S into P R है, ये तो बता दिया आपको। तो क्यू एस का वैल्यू कितना होगा, क्यू आर हो गया आपका थ्री रूट फाइव और क्यू पी मतलब पी क्यू है सिक्स और इसमें हमें आर पी डालना है ना, तो आर पी कितना है नाइन, तीन दूना तीन तिहाई नौ, तीन दूना छः, ये आ गया आपका टू रूट फाइव सेंटीमीटर। तो उम्मीद है सारी चीज़ें क्लियर होंगी।